जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। इस समय की सबसे बड़ी अपडेट के साथ मैं आपके सामने हाजिर हुआ हूं। देखिए दोस्तों, आज है 9 जनवरी का दिन है और इस समय की सबसे बड़ी अपडेट ये है कि हिमाचल प्रदेश पुलिस की जो भर्ती चल रही है उस भर्ती को स्थगित कर दिया गया है। और सबसे बड़ी अपडेट ये है कि इस भर्ती को अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया गया है, यानी कि अब कोई डेट नहीं है कि ये भर्ती कब होगी। देखिए दोस्तों, यहाँ पर यदि आप चाहे फिजिकल की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप रिटर्न की तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो दोनों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है ताकि आपको ये क्लियर हो जाए यदि आप फिजिकल वाले हैं तो कब तक आपका फिजिकल हो सकता है। यदि आपका फिजिकल हो चुका है और आप रिटर्न की तैयारी कर रहे हैं तो यहां से आपको ये आइडिया भी हो जाएगा कि रिटर्न के लिए अब आपको कितना समय मिलने वाला है। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। साथ ही साथ यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि आने वाली जितनी भी वीडियो है उनके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। साथ ही साथ यहाँ पर हम जो है आपके मॉक टेस्ट वगैरह भी इंट्रोड्यूस करते रहते हैं HP Police के रिगार्डिंग, तो आप उनको भी सॉल्व करते रहें ताकि आपका एग्जामिनेशन में काफी अच्छा हेल्प हो जाए। तो चलिए दोस्तों, अभी हम बात करते हैं पुलिस के बारे में। तो किस जिले में इस भर्ती को स्थगित किया गया है। देखिए दोस्तों, 5 जनवरी से लेकर 15 जनवरी 2022 तक जो भर्ती चल रही थी वो ऊना जिला में चल रही थी, लेकिन बीच में भर्ती में बारिश ने खलल डाला और उसके बाद आपको पता ही है पिछले कल की अगर हम बात करें तो गवर्नमेंट की तरफ से जो है ये नोटिफिकेशन रिलीज कर दिया गया कि जितने भी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है, चाहे वो स्कूल हो, चाहे वो कॉलेज हो, चाहे वो यूनिवर्सिटीज हो, सिवाय आपके डेंटल कॉलेज और स्टाफिंग के, स्टाफ नर्सिंग के जो हमारे कॉलेजेस हैं उनको अगर हम छोड़ दें तो उसके अलावा जितने भी एजुकेशन इंस्टीट्यूट है उनको बंद कर दिया जाएगा। और साथ ही साथ इसके साथ आज की अपडेट ये है कि ऊना जिले में जो चल रही थी हमारी पुलिस का फिजिकल, उसको भी अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया गया है। इसके बाद जिन जिन जिलों में अभी फिजिकल हमारा पेंडिंग था वो सारे स्थगित हो जाएंगे। अब अगर अनिश्चित काल के लिए स्थगित हो गए तो ये कहा नहीं जा सकता कि आने वाले समय में जो है कब ये फिजिकल होगा। और जिन साथियों का फिजिकल हो चुका है और जो वर्तमान में रिटर्न की तैयारी कर रहे थे और अब तक हम ये मान के चले थे कि फरवरी लास्ट या मार्च तक आपका रिटर्न टेस्ट हो जाएगा, लेकिन अब ये होना मुश्किल लग रहा है क्योंकि कोविड के जो केसेस हैं, जो नया वेरिएंट जो आया है उसके जो केसेस है वो काफ़ी बढ़ चुके हैं और सरकार यहाँ पे वीकेंड कर्फ्यू की भी बात कर रही है। जैसा कि आपने सुना भी होगा कि आपका सैटरडे और संडे पूरी तरह से ऑफ रहेगा। तो यहाँ पर आपको इतना ज़रूर समझना है कि आपको रिटर्न के लिए काफ़ी ज़्यादा समय मिलने वाला है और जिनका जो फिजिकल बचा है वो भी ऑलरेडी अपने फ़िज़िकल के बाद जो उनका रिटर्न होना था उसकी तैयारी पहले से ही शुरू कर दे, ताकि जब भी आपका फ़िज़िकल हो उसके बाद हो सकता है आपको रिटर्न के लिए कम समय मिले। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि अभी ये बिल्कुल कहा नहीं जा सकता कि आपका फ़िज़िकल कब होगा। जब तक कोरोना के केसेस बंद नहीं होंगे या केसेस रुकेंगे नहीं, जब तक जो है नाइट कर्फ्यू हटेगा नहीं, जब तक जो है रिस्ट्रिक्शन आपकी बंद होगी नहीं, तब तक आपका अब फ़िज़िकल हो पाना मुश्किल ही लग रहा है। ठीक है दोस्तों, तो आपको बस इतना करना है कि धैर्य को बनाए रखना है और साथ ही साथ आपको रिटर्न की भी तैयारी करते रहना है, क्योंकि आप ये भी जानते हैं कि पुलिस की परीक्षा में फिजिकल से ज़्यादा जो हम कह सकते हैं जो फाइटिंग के लिए जो आपका रहेगा वो आपका रिटर्न ही रहेगा, क्योंकि मेन फाइट आपकी रिटर्न में ही होने वाली है और वहीं से आपकी मेरिट बनने वाली है। तो अंत में मैं वीडियो में आपको सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हो तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहाँ पर हम कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि देखिए जो गवर्नमेंट है उसने पिछले कल बिल्कुल क्लियर कर दिया है कि 26 जनवरी तक कोई भी कोचिंग इंस्टीट्यूशन नहीं खुल सकते हैं, यानी कि आपको ऑफलाइन जो है आपकी क्लासेस कहीं पर नहीं लगेगी और कोई भी इंस्टीट्यूट ऐसा नहीं होगा जो यहाँ पर रिस्क लेना चाहेगा और गवर्नमेंट के जो नोटिफिकेशन है उसके अगेंस्ट जाके जो है कोचिंग देने की कोशिश करेगा, क्लासेस लगाने की कोशिश करेगा। ठीक है, साथ ही साथ यहाँ पर हमारे ऐसे बच्चे, ठीक है, जो ऑफलाइन जो हमारे साथ जुड़े थे, जो पुलिस की तैयारी कर रहे थे, आर्मी के रिटर्न की तैयारी कर रहे थे, ठीक है जी, तो उनके लिए भी मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि दिन भर से काफ़ी ज़्यादा बच्चे कॉल कर रहे थे, क्योंकि आज संडे था, संडे को वैसे भी छुट्टी रहता है कि कल क्या रहेगा, क्या क्लासेस लगेंगी, हम आए या नहीं आए। तो देखिए दोस्तों, आपको क्लासेस के लिए कल नहीं आना है, आपको एक और दो दिन के अंदर जो है हम अपडेट कर देंगे कि आपका जो शेड्यूल रहेगा ऑनलाइन क्लासेस का कैसे रहेगा, किस तरीके से रहेगा। उसके लिए कल मैं खुद आपसे पर्सनली हर आदमी से कांटेक्ट करके जो है उनको अपडेट करूंगा कि किस तरीके से हमारा शेड्यूल रहेगा। और बस आपको एक ही चीज़ करनी है, चाहे आप पुलिस के तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप आर्मी की तैयारी कर रहे हैं, आपको अपना धैर्य खोना नहीं है। ठीक है, आप पढ़ते रहें, थोड़ा थोड़ा करके पढ़ते रहें। ठीक है, बिल्कुल भी आपको स्टॉप नहीं होना है कि आपने बिल्कुल पढ़ना छोड़ ही दिया। ठीक है, और करें आर्मी के रिटर्न की बात तो इसके लिए मैं अलग वीडियो बनाऊंगा कि जिसमें हम बात करेंगे कि आर्मी के रिटर्न की क्या संभावना है, क्योंकि काफ़ी लंबा समय हो गया, आप जानते हैं कि मार्च में हमारी भर्ती हुई थी और आज तक का हमारा जो है आर्मी का रिटन टेस्ट नहीं हुआ है। और अभी जनवरी में देखें फिर से जो है रिस्ट्रिक्शन लगना शुरू हो गई है और मार्च हमारा आ, सर पे बैठा है, जल्दी ही मार्च भी आ जाएगा, तो मतलब तकरीबन एक साल उनकी भर्ती को हो जाएगा। ठीक है, तो उनको क्या स्ट्रेटेजी रखनी है, किस तरीके से खुद को चार्ज रखना है रिगार्डिंग रिटन टेस्ट, उसके बारे में मैं अलग वीडियो बनाऊंगा। आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।